क्या ब्रह्म्हंड के रहस्यों से परदा उठने वाला है? क्या अंत्रिक्ष की दुनिया का नाया दर्वाजा खुल चुका है? क्या भविश्य में धर्ती पर होने वाले महाविनाश को रोका जा सकता है? ये वो सवाल हैं जिनका जवाब व्यग्यानिक ही नहीं, दुनिया के लाखों करोणों लोग जानना चाहते हैं दुनिया के सुपरपावर देश अमेरिका और उसकी अंत्रिक्ष अजनसी नासा ने धर्ती की ओर तेजी से बढ़ रहे उस खत्रे का रुख बदलने में बहुत बड़ी काम्याबी हासिल की है जो प्रत्वी पर किसी आफ़त से कम नहीं, जो इंसान के वजूद के लिए भी बहुत बड़ा खत्रा हो सकती है हिंद महसागर के उपर करीब सतर लाक मील दूर एक विशाल एस्टरॉइड की ऐसी घटना हुई जिस पर पूरी दुनिया की नजनेटी की थी एक ऐसी आस्मानी चटान और प्रत्वी की तरफ बढ़ रहे सूपर विलेन जिसे जिमॉर फॉस एस्टरॉइड कहा जाता है उसे नासा को रूकने में बहुत बड़ी कामियावी मिली है जो दिखने में बेहत छोटा एस्टरॉइड है लेकिन आप अंदाजा नहीं लगा सकते कि ये एस्टरॉइड कितनी भारी तबाही मचा सकता है नासा के मुताविक ये एक बड़े एस्टरॉइड डिडिमॉस के चक्कर लगा रहा था जो धर्ती को काफी नुकसान पहुचा सकता था लेकिन नासा का ये मिशन सफल रहा जिस वक्त ये एस्टरॉइड नासा के स्पेस क्राफ्ट से टकराया उस समय इसकी स्पीड 6.6 किलो मीटर पती सेकेंड थी इस मिशन का मकसद उस एस्टरॉइड को खत्म करना नहीं बलकि उसके और्बेट यानि एक तरह से उसके रास्ते में बदलाव करना है वैज्यानिकों को उमीद थी कि इस घटना के बाद कई तरह के बदलाव देखने को मिल सकते हैं लेकिन अफसोस उसी वक्त डार्ट का रेडियो सिगनल बंध हो गया और एस्टरोइड कहां गायब हो गया इस बारे में फिल हाल कुछ पता नहीं चल पाया है अब सवाल है कि क्या है डार्ट मिशन डबल एस्टरोइड रिडारेक्शन टेस्क जिसे डार्ट कहा जाता है डार्ट मिशन की शुरुवात पिछले साल नवंबर में हुई थी इस मिशन का लक्ष स्पेस से धर्ती की तरफ आ रहे एस्टरॉइट को रोकना है इस तरह एस्टरॉइट को रोकने के लिए नासा ने अपने स्पेस्क्राफ्ट को मिशन का हिस्सा बनाया जो एस्ट्रॉइट की तरफ 24,000 किलोमीटर पत्य घंटे की रफ्तार से आगे बढ़ता है और उससे टकराता है हैरान करने वाली बात ये है कि नासा ने पहली बार किसी प्लेनेटरी डिफेंस टेस्ट यानि डार्ट मिशन को सफलता पूर्वक पूरा किया है ऐसे में भविश में धर्टी के उपर अगर किसी तरह के एस्ट्रॉइट के टकराने की आशंका होती है तो इस तकनीक से भविश में अंत्रिक्ष से प्रत्वी पराने वाले किसी भी खत्रे से बचाये जा सकता है आपको जानकर हैरानी होगी की अंत्रिक्ष में करीब 30,000 अस्ट्रॉइड हैं जिनकी निगरानी अस्ट्रोनॉमर्स करते हैं आज से करीब 6,5 करोड साल पहले 11 किलोमीटर चोड़े अस्ट्रॉइड की टकर से धर्ती से विसाल काई डाइनासॉर तबाह हो गए थे यही वज़े है कि वैज्ञाने अब आने वाले सैक्णों सालों में ऐसी कोई टकर ना हो इसकी तैयारी के लिए पहले से साउधान है